Let's look at another example that is regarding call centers. Call centers जो हैं वो बिल्कुल ही डिफरेंट किस्म की सर्विस प्रोवाइडर्स हैं। uh, इसके अंदर uh, क्योंकि आप जो कॉल सेंटर्स हैं वो एक्चुअल जो कस्टमर्स हैं उनसे बहुत दूर हो सकते हैं। For example call centers Pakistan में अगर कॉल सेंटर्स हैं और हो सकता है कि वो अमेरिकन मार्केट को सर्विस प्रोवाइड कर रहे हों, इंडिया में कॉल सेंटर्स प्रोवाइड कर रहे होते वेस्टर्न कंट्रीज़ को, क्योंकि उधर लेबर अमेरिका में एक्सपेंसिव है, तो वो चीप लेबर के लिए वो पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश इन एरियाज़ के अंदर कॉल सेंटर्स इस्टेब्लिश करते हैं, तो क्योंकि उधर वो इंग्लिश कम्युनिकेशन के में लोग मिल जाते हैं जो कि अच्छी एक्सेंट के साथ बात करते हैं, तो उसको वो यूज़ करते हैं for giving service to the American let's say customers. तो उसके अंदर जो रिक्वायरमेंट है लोकेशन की वो बिल्कुल डिफरेंट हो जाती है। uh, उसके अंदर फेस टू फेस क्योंकि कांटेक्ट नहीं होता ना मटेरियल मूव कर रहा होता है, तो उसके लिए हमें फिर वो ज़रूरी नहीं रहता कि मार्केट के करीब हम लोकेट करें इस सर्विस को। यूजुअली सर्विस इंडस्ट्री को हम मार्केट के करीब लोकेट करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर लीगल आपको चाहिए एडवाइस वगैरह तो वो लॉ फर्म्स वगैरह आपके मार्केट के करीब होंगे एंड सो ऑन। तो इधर उसकी ज़रूरत नहीं होती। इसके अंदर वेरी ब्रॉड इनके पास ऑप्शंस होती हैं, बेतहाशा ऑप्शंस हैं, क्योंकि कोई ख़ास वो नहीं है कि जी फैक्टर जिसकी वजह से वो उसको लोकेशन सेलेक्ट की जाए। हाँ, इसके अंदर जो कॉस्ट है, labour cost, that may be important factor कि जी ये जो लेबर कॉस्ट है, फैसिलिटी की कॉस्ट है और अवेलेबिलिटी है लेबर की। फॉर एग्जांपल इंग्लिश स्पीकिंग, अच्छी इंग्लिश बोलने वाले लोग चाहिए। आ, हो सकता है कि चाइना में अगर जाएं तो उधर इंग्लिश आपको इतनी अच्छी स्पीकिंग के लोग ना मिल सकें, और आ, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश इधर आपको ज़्यादा बेहतर आ, लोग मिल जाएं जो कि इंग्लिश अच्छी बोलते हों, क्योंकि उसकी ज़रूरत होगी। और दूसरा ये कि उनकी जो लेबर कॉस्ट है वो भी इतनी ज़्यादा नहीं है, बहुत कम होती है। फिर फैसिलिटी की कॉस्ट भी कम होती है। तो ये फैक्टर्स हैं जिसके बेसिस के ऊपर we can uh, select location for call centers. इसके अंदर एक और जो हमारे पास अब टेक्नोलॉजी आ गई है which is geographic information system, GIS जिसको कहते हैं, uh, ये एक नया टूल है जो इससे हम लोकेशन एनालिसिस आसानी के साथ कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इट गिव्स डाटा और इंफॉर्मेशन अबाउट कम्प्लेक्स डेमोग्राफिक जो उधर फैक्टर्स हैं उसका वो प्रोवाइड करते हैं, जिससे हम इसका एनालिसिस आसानी के साथ कर सकते हैं। यूजुअली जो डेटा बेसिस हैं उस वो जो इंक्लूड है करते हैं उसमें डिटेल्ड सेंसस डेटा होता है, डिटेल्ड मैप्स गिवन होते हैं, यूटिलिटीज़ का दिया होता है कि किस किस्म का है, जियोग्राफिक फीचर्स दिए होते हैं, even locations of major services दिए होते हैं कि जी और कौन सी मेजर सर्विसेज इस एरिया के अंदर प्रोवाइड की जा रही हैं। तो जीआईएस जो है ये एक नया वो टेक्नोलॉजी है जो कि यूज़ की जा रही है और बहुत इसको यूज़ कर रहे हैं लोकेशन सिलेक्शन के लिए।